Friend, education job update YouTube channel में आप सभी दोस्तों का स्वागत करता हूं। आज मैं आप लोगों के लिए फिर से एक न्यू अपडेट वीडियो लेके आ रहा हूं, जिस वीडियो का नाम है Bhumi rajaswa Vibhag Amin Bharti 2020। तो जैसे कि आप सभी दोस्तों को पता है कि संविदा अमीन बहाली का रिजल्ट जारी 534 चयनित स्टूडेंटों का और बिहार अमीन 1767 पोस्ट का नियुक्ति प्रक्रिया क्या है। अगर इस दोनों को आप जानना चाहते हैं, पूरा स्टेप बाय स्टेप डिटेल से समझना चाहते हैं, तो आप ज़रूर इस वीडियो को अंत तक देखिएगा, क्योंकि सारी समस्याएं आप जितने भी स्टूडेंट हैं बिहार के अंतर्गत भूमि सुधार में आप लोग जो अमीन के लिए फॉर्म भरे थे, तो सबसे पहले आप लोग जान ले कि 534 क्या है और संविदा अमीन का रिजल्ट क्या जारी किया। तो पहले एक पेपर अनाउंसमेंट जो आया है प्रभात खबर में, उस पेपर अनाउंसमेंट को आप देखिए और फिर आपको मैं स्टेप बाय स्टेप दिखाऊंगा कि 534 का जो जारी किया है रिजल्ट, इसमें कितना का पहले वैकेंसी निकला हुआ था और फिर क्यों 1767 पोस्ट का किया। तो 1767 पोस्ट जो निकाला तो उसका आगे क्या प्रक्रिया होगा, सारा आप लोग देखिए इस वीडियो में अंत और लास्ट तक। जैसे कि आप देख रहे हैं कि संविदा अमीन जो था 534 एक साल से लंबित था, परिणाम असंतुष्ट 10 दिनों के भीतर दे सकते हैं आपत्ति। तो जैसे कि आप सभी को पता है, एक साल से जो इसके साथ जो वैकेंसी निकला उसका सारा का रिजल्ट जारी हो चुका है और यह एक साल से वैकेंसी लटका हुआ था। तो इस वैकेंसी के ओर बिहार सरकार के अंतर्गत काफ़ी फैसला हुआ और भू अभिलेख और परिणाम निर्देशालय ने शुक्रवार को 534 अमीनों का परिणाम प्रकाशित कर नियोजन पत्र जारी करने जा रहा है। यह बहाली संविदा पर हुई है और चयनितों में एक तिमाही महिला है। जितना भी 534 चयनित किया गया है उसमें एक तिमाही महिला है। काउंसलिंग में 399 अनुपस्थित रहे। एक साल से काउंसलिंग के बाद परिणाम आया है। चयन से वंचित अभ्यर्थी जो 10 दिनों के भीतर आपत्ति देने का मौका दिया गया है। परिणाम से असंतुष्ट अभ्यर्थी शास्त्री नगर स्थित सर्वे निर्देशालय वेबसाइट इतना पर आप मेल कर सकते हैं, मतलब अपना आप आपत्ति दर्ज कर सकते हैं।
ये बिहार सरकार के अंतर्गत जो भू अभिलेख जो वेबसाइट होता है, स्टाफ होता है, उसके अंतर्गत जैसे कि आप सभी को पता है 534 में 550 का सीट था, जिसमें 534 स्टूडेंटों का परिणाम आया, जिसमें 399 स्टूडेंट इसमें काउंसलिंग में अनुपस्थिति रहे, मतलब उपस्थित नहीं हुए। साथ ही साथ इसमें जिसको लगता है कि मेरा काउंसलिंग नहीं हुआ, इसमें क्या दिक्कत हुआ, वो अपना आपत्ति दर्ज कर सकते हैं 10 दिनों के भीतर। साथ ही साथ अब देखिए कर रहा है, ये तो आप पूर्ण रूप से जो भी बिहार के छात्र हैं, जो भी स्टूडेंट हैं अमीन के लिए, तो इससे पहले 550 अमीनों का जो भर्तियां प्रक्रिया शुरू हुआ था, जिसमें 534 स्टूडेंट का परिणाम आया। 534 स्टूडेंट में 399 ने अनुपस्थित रहे, काउंसलिंग नहीं ले पाए। इस 399 में जिसको लगता है कि मेरा काउंसलिंग नहीं हुआ, डाउट है आपको, तो आप इस पे आपत्ति दर्ज कर सकते हैं मेल के माध्यम, इस वेबसाइट मेल के माध्यम से आप। फिर कह रहा है अमीन के नियमित पद के लिए सत्रह सौ सड़सठ पदों पर नियुक्ति होगी। तो जैसे कि आपको पता है, इससे पिछला दो साल से लगभग अटका हुआ यह अमीन का सत्रह सौ सड़सठ पदों पर प्रक्रिया चल रहा है अठारह से। एक बार रैली भी हुआ था पटना में। तो सत्रह सौ सड़सठ पदों पर नियुक्ति होगी। यह बहाली बिहार संयुक्त प्रवेश प्रतियोगिता परीक्षा परिषद द्वारा की जा सकती है। तो इसका परीक्षा निश्चित तौर से होगा। सत्रह सौ सड़सठ पोस्ट जो है, पद जो है, इसका परीक्षा पहले लिया जाएगा। आप लोग पूर्ण रूप से तय कर ले, इसका परीक्षा लिया जाएगा परिषद के द्वारा। कब निकलेगा इसका अपडेट आप लोग को मेरे वेबसाइट और मेरे चैनल के माध्यम से आप लोग को मिलता रहेगा। कह रहा है फिर भू अभिलेख और परिणाम निर्देशालय से मिली जानकारी के अनुसार भू सर्वे के लिए 550 में से 534 संविदा अमीन का परिणाम प्रकाशित कर दिया गया है। तो मैं पहले भी आप लोग को बता चुका हूं कि इससे पहले 550 वैकेंसी था, पोस्ट था, जिसमें 534 अमीनों का रिजल्ट प्रकाशित किया है। सभी को सर्वे कार्य में लगाया जाएगा। जैसे कि अभी आपको पता है बिहार में अब कुछ दिनों के बाद सर्वे होने वाला है। तो विभाग की वेबसाइट डीएलआरसी पर परिणाम अपलोड कर दिया गया है। तो मैं आप लोगों को ले चलूंगा उस वेबसाइट पे भी। चयनितों को नियोजन पत्र जारी किया जा रहा है। जो चयनित छात्र 534 में से हुआ उसको नियोजन पत्र जारी किया जा रहा है।
यह बहाली पिछले साल से लंबित थी। अभिलेख एवं परिणाम निदेशालय द्वारा मार्च दो मार्च 19 में आवेदन मांगा था। अभ्यर्थियों की दो बार काउंसलिंग हुई थी। सभी चयनित अमीनों को एसटीएस की ट्रेनिंग दी जाएगी। सर्वे शिविर में नियुक्त कर दिया जाएगा। बिहार में 20 जिलों के 90 अंचलों के 207 शिविरों में भूमि सर्वे का काम चल रहा है। तो ये सारा प्रक्रिया आप जानते हैं, देखते हैं, तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और मैं इसका ऑफिशियल वेबसाइट पे ले चलूँगा इसका कब से क्या होगा और कितना स्टूडेंट इसमें काउंसलिंग में उपस्थित हुए, कितना नहीं हुए, इसका क्या प्रक्रिया है, आपत्ति दर्ज आप कैसे कीजिएगा, सारा प्रक्रिया को आप देखिए। आपत्ति दर्ज करने के लिए आप देख रहे हैं निर्देशालय वेबसाइट इतना पर आप मेल कर सकते हैं, आपत्ति दर्ज करा सकते हैं। उसके बाद आप देख रहे हैं, मैं आपको बताया था कि 207 शिविर में भूमि सर्वे का काम चल रहा है। मतलब बिहार में 20 जिलों के 90 अंचलों में, बिहार के 20 जिलों के 90 अंचलों में 207 शिविर में भूमि सर्वे का काम चल रहा है। तो मैं अब आप लोगों को ले चलूँगा इसके वेबसाइट पे और वेबसाइट पे से पूरा डिटेल आप लोगों को मैं दिखाने वाला हूँ कि आपका प्रक्रिया और आपत्ति दर्ज करने का और रिजल्ट काउंसलिंग का सारा प्रक्रिया आप देखिए। अब आप देख रहे हैं मैं राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग के ऑफिशियल वेबसाइट पे आ चुका हूँ और जैसे कि आपको पता है तो आपको मैं दिखाऊंगा किस तरह से आप अपना आपत्ति को दर्ज कर सकते हैं। तो देख रहे हैं यहाँ पे विज्ञापन संख्या जीरो दो उन्नीस पद अमीन की नियोजन सूची। तो इस सूची को आप एक बार देखिए क्या क्या इस लिंक पे आपको क्लिक करना है। इस लिंक पे जैसे ही आप क्लिक कीजिएगा तो आपको सारा प्रक्रिया मिलेगा कि कितना स्टूडेंट इसमें प्रेजेंट हुआ और क्या हुआ, इसका सारा डिटेल आप लोग को दिखाऊंगा मैं। तो जैसे ही इस लिंक पे आप क्लिक कीजिएगा, आप क्रोम ब्राउजर में जाइए। क्रोम ब्राउजर में जाने के बाद आपको एक नया वेबसाइट खुल, आपको लिंक ओपन हो गया और नया लिंक ओपन होने के बाद यहाँ पे देख रहे हैं रिजल्ट डिटेल में 18 के कई यहाँ पे अपडेट दिया गया है। सारा रिजल्ट संबंधित अपडेट है। अठारह बारह, अठारह बारह लिस्ट ऑफ अमीन का जितना काउंसलिंग हुआ, कितना रिजेक्ट हुआ यहाँ पे देखिए। उसके बाद काउंसलिंग का यहाँ पे है सब लगभग ये अठारह बारह के ही डेट में आप यहाँ से कर दिया गया। यहाँ से लगभग अठारह बारह के दस से बीस अपडेट आप लोगों को दिया गया है। तो यहाँ पे कैटेगरी वाइज देखिए, अमीन के लिए अप्रूवल सिलेक्शन में S S T category, P W B C category, उसके बाद आपको P H category, F F category, E W S category और E B C category, B C category, तो सभी कैटेगरी वाइज यहाँ पे डिटेल दिया गया है। तो आप इस डिटेल को चेक कर सकते हैं।
और यहाँ पे कितना स्टूडेंट को काउंसलिंग में बुलाया और कितना को यहाँ पे रिजेक्ट किया गया, यहाँ पे व्यू मोर जैसे ही कीजिएगा आपको सारा डिटेल मिलेगा। इसका लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप दोनों लिंक मिलेगा और दोनों लिंक पे आप जा सकते हैं, डाउनलोड करके पहुँच सकते हैं आप। तो मैं दिखाने वाला हूँ कि 500 जो आपको 50 अमीन अमीन का जो वैकेंसियाँ था वह आपको कब शुरुआत हुआ था। तो एक बार हम फिर इस पे बैक चलते हैं। आप देख रहे हैं कि राजस्व भूमि सुधार विभाग आप ऑफिशियल वेबसाइट पे हैं और यहाँ पे आप देख रहे हैं कि अपना कह रहा है कि ऑनलाइन दाखिल खारिज एवं अपना जमा बंदी देखें, लेकिन उससे नीचे आप देख रहे हैं बिहार विशेष सर्वेक्षण हेतु नई नियुक्तियां प्राप्त आवेदन की सूची। तो यहाँ जैसे ही आप इस नियुक्ति पे क्लिक कीजिएगा तो सबसे पहले आप यहाँ पे देख रहे हैं अमीन, अमीन का जो आपको 2019 में अमीन का जो 550 वैकेंसियां था उस पे आप यहाँ पे डिटेल चेक कीजिएगा। व्यू मोर पे जैसे ही आप क्लिक कीजिएगा पे देख रहे हैं आप, ये आप नोटिस देख रहे हैं अमीन के लिए जो आप यहाँ पे कुल पद 550 था, इसी में से आपको वहाँ पे जो जारी किया गया है रिजल्ट 534 का, वही जारी किया गया है। इस चीज़ को आप देख रहे हैं, इसका सारा प्रक्रिया आपको 2019 से ही चलते आ रहा है। तो इन सब के जानकारी आपको मिल रहा है Education job update YouTube channel के माध्यम से। आप अगर 1700 पोस्ट का जो प्रक्रिया शुरू होगा उसका एग्जाम जो होगा उसका एग्जाम का तैयारी अगर आप लोग करना चाहते हैं तो कमेंट करके ज़रूर बताएं, मैं आप तक वह क्वेश्चन आंसर पहुंचाने का काम करूंगा जो आपके एग्जाम में पूछा जाएगा। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, मिलता हूं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।